श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे मेष राशि के बारे में। 1 अगस्त से 7 अगस्त तक 2024 सात दिन की राशिफल। तो सावन का महीना है, साथ में अमावस तिथि है 4 तारीख को। आपके लिए बहुत बड़ा योग है। अगर आप उपाय करते हो तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा, आपका भाग्य किस्मत मजबूत होगा। तो सर्वप्रथम बात करते हैं मेष राशि के स्वामी मंगल ग्रह है। तो मंगल ग्रह को सेनापति का पद प्राप्त है। तो हर मनुष्य को शक्तिशाली बनाते हैं, पराक्रमी, निडर, साहसी बनाते हैं मंगल ग्रह। अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल ग्रह मजबूत है तो आपको बहुत अच्छे लाभ प्रदान करेंगे मंगल ग्रह। तो मैंने बहुत सी जन्म कुंडली दे रखी है जिसमें अगर मंगल ग्रह मजबूत है तो उनकी सरकारी नौकरी है 100%। आर्मी होगी, सेना, सेना कोई सी भी सेना हो, ठीक है। तो मैंने स्वयं देख रखी है, चेक कर रखा है, रिसर्च कर रखा है, ठीक है। तो आपके राज स्वामी कौन है? मंगल ग्रह। तो मंगल ग्रह 1 अगस्त से लेकर 7 अगस्त तक कहाँ बैठे हैं? वृषभ राशि में, यानी कि शुक्र के घर में द्वितीय स्थान में। तो आपको अच्छे लाभ देंगे। साथ में देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं, शुभ लाभ प्रदान करेंगे देवगुरु बृहस्पति। वहीं बात करेंगे सूर्य देवता। सूर्य ग्रह कहाँ बैठे? कर्क राशि में, चतुर्थ भाव में। तो सूर्य की दृष्टि सप्तम दृष्टि कहाँ पड़ी है? कर्म भाव में। तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्रदान करेंगे सूर्य नारायण, आपके जीवन में प्रकाश करेंगे सूर्य देवता। वहीं बात करेंगे पंचम भाव में बुध बैठे हैं, साथ में शुक्र ग्रह। तो छात्रों के लिए अति उत्तम है। इस समय छात्रों का मन पढ़ाई में लगेगा, व्यापार में विशेष लाभ प्राप्त होगा जिनका व्यापार है, विवाह के भी रास्ते खुलेंगे, ठीक है। शनि महाराज जी कहाँ बैठे हैं? लाभ स्थान में बैठे हैं, कुंभ राशि में। अगर आप अच्छे कर्म करते हो तो जरूर इस समय शनि महाराज जी आपको लाभ देंगे। मैंने बहुत सी जन्म कुंडली ऐसी देख रखी है, जैसे कि भाई लोग पुलिस में थे, कोई आर्मी है, आर्मी में है, तो उनकी शनि की महादशा आने में उनकी सरकारी नौकरी लग गई, जैसे पुलिस हो गई, आर्मी हो गई, ठीक है। तो शनि महाराज जी बहुत अच्छे लाभ प्रदान करते हैं। तो आपने विशेष ध्यान देना, इन ग्रहों को मजबूत बनाना है। चंद्रमा तृतीय स्थान में मिथुन राशि में बैठे हैं, बहुत अच्छे लाभ प्रदान करेंगे चंद्रमा आपको। तो आपने विशेष उपाय करने हैं। तो 6 तारीख को मंगलवार आ रहा है, मंगलवार के दिन भी आपने विशेष उपाय करने हैं। हनुमान चालीसा का पाठ कराए, आप मंदिर में कराओगे तो बहुत ही अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। जितना हो सकता है मंगल हनुमान चालीसा का पाठ, जैसे 108 पाठ हो गए, तो ज़रूर आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि सावन का महीना है। तो सावन के महीने में पाठ पूजन करने से हजारों गुना फल की प्राप्ति होती है।
ठीक है, आपने शिव पूजा करवानी है, सोमवार के दिन आप शिव पूजा करवाइए, भगवती माँ भगवती की पूजा कराइए साथ में, ठीक है, आपके रास्ते खुलेंगे। जो जरूर आपने यह उपाय करना है। अमावस की तिथि, अमावस तिथि है तो पितरों के नियमित।